राधे राधे, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे money plant के बारे में। vastu Shastra के अनुसार कई पौधे ऐसे हैं जिन्हें घर में लगाने से माँ लक्ष्मी की कृपा बरसती है। कई पौधे घर की नकारात्मकता को दूर कर घर में सकारात्मक ऊर्जा का संचालन करते हैं। ऐसे ही एक पौधे के बारे में vastu Shastra में बताया गया है। vastu Shastra के अनुसार money plant को सकारात्मकता लाने वाला पौधा माना गया है। साथ ही इस प्लांट को लेकर मान्यता है कि इसे घर में लगाने से पैसों की तंगी नहीं रहती है। money plant को लेकर कहा जाता है कि इसे घर में लगाने से धन के रास्ते खुलते हैं। जैसे जैसे इसकी पत्तियां ऊपर की तरफ चढ़ती हैं, वैसे वैसे धन बढ़ने लगता है और परिवार के लोगों की किस्मत बदलने लगती है। घर में money plant लगाने के साथ साथ अगर यह उपाय भी कर लिया जाए तो व्यक्ति की किस्मत बदल सकती है। आइए जानते हैं कौन से हैं money plant के उपाय जिससे हमें तरक्की मिल सकती है। मान्यता है कि माँ लक्ष्मी को दूध और दूध से बनी चीज़ें बेहद प्रिय है, इसीलिए माँ लक्ष्मी जी को दूध से बनी चीज़ें भोग लगाने का विधान है। ऐसे में अगर money plant में पानी देते समय कुछ बूंद दूध की डाल देंगे तो किस्मत बदलने में जरा भी देर नहीं लगेगी। साथ ही में माँ लक्ष्मी आप पर मेहरबान हो जाएंगी, जिससे छप्पड़ फाड़ पैसा बरसेगा। वास्तु जानकारों का मानना है कि money plant में दूध चढ़ाने से वे तेजी से बढ़ता है और तेजी के साथ आपकी किस्मत चमकने लगती है। ऐसे में माँ लक्ष्मी स्थानीय निवास करती हैं। दूध डालते समय ध्यान रहे कि सारा दूध ही money plant में नहीं डालना है। कच्चे दूध कुछ बूंदें पानी में मिलाकर डाल दे। इसके साथ इस बात का ध्यान रखें कि money plant का पौधा सही दिशा में लगाया गया हो। वास्तु के अनुसार money plant को सही दिशा में लगाने पर ही शुभ फलदायी होता है। बता दें कि घर में अग्निकोण में रखना उचित माना जाता है। इसे मान्यता है कि घर में इस दिशा में money plant लगाने से सकारात्मक ऊर्जा का वास होता है। वहीं मान्यता है कि घर के इस दिशा में money plant लगाने से सकारात्मक ऊर्जा का वास होता है। वहीं आर्थिक स्थिति में सुधार होता है। साउथ ईस्ट जोन में रखना शुभ माना जाता है। दोस्तों, आप सभी को हमारी वीडियो कैसी लगी? अगर अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा। बेल आइकन को प्रेस करिएगा ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को मिलती रहे। राधे राधे।